तो दोस्तों यहाँ पे एस्ट्रल लिमिटेड के क्यू फोर के रिजल्ट आ गए हैं, तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि अब आपको एस्ट्रल लिमिटेड के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पर कंपनी ने वन रुपीज़ का डिविडेंड रिकमेंड किया है। तो वो डिविडेंड के बारे में बात करने की अगर मैं बात करूंगा अभी तो आप हंसोगे। तो यहाँ पर हम कंपनी के रेवेन्यू की बात करते हैं। तो देखिए, पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में पच्चीस परसेंट का ग्रोथ हमको यहाँ पे कंपनी के टोटल रेवेन्यू में देखने को मिला है। तो देखिए, क्वार्टरली बेसिस पर अगर पच्चीस परसेंट की ग्रोथ अगर बिजनेस दिखा रहा है तो ये बता रहा है कि कैसे जो पाइप्स की डिमांड है, जो लगातार जो पाइप के स्टॉक लगातार बढ़ रहे थे, तो वो सीधा यहाँ पर क्लियरली इंडिकेशन हमको मिल रहा है। अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें तो वो यहाँ पे पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में तैंतालीस परसेंट बढ़कर एक सौ छिहत्तर करोड़ का यहाँ पे कंपनी का टोटल नेट प्रॉफिट निकल कर आया है। तो ऑल ओवर क्वार्टरली बेसिस पर यहाँ पे कंपनी के रिजल्ट एकदम आउटस्टैंडिंग है। अब इसके बाद अगर हम ईयरली बेसिस यानी कि पिछले साल के जनवरी से मार्च वाले क्वार्टर से अगर हम कंपेयर करें तो वहां पर भी उन्यासी परसेंट का ग्रोथ हमको कंपनी के रेवेन्यू में देखने को मिला है। यानी कि अगर कंपनी ने पिछले साल अगर सौ रुपए का प्रोडक्ट बेचा था तो सौ रुपए के ऊपर सीधा उन्यासी रुपीज का कंपनी का सेल्स बढ़ गया है। सीधा एक सौ उन्यासी रुपीज का प्रोडक्ट कंपनी ने बेचा है सौ रुपए के ऊपर। तो यहां पर अगर देखा जाए उन्यासी परसेंट का ग्रोथ अगर ईयरली बेसिस पर देखने को मिल रहा है तो ये सीधा क्लियरली इंडिकेशन है कि जो डिमांड हमको देखने को मिल रहा है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में, तो इसीलिए जो सीमेंट स्टॉक्स है, पाइप स्टॉक्स ये लगातार इसीलिए आपको बढ़ते हुए नजर आ रहे थे। अब इसके बाद अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें तो वो यहाँ पे दो सौ पैंतालीस परसेंट यानी कि टू टाइम्स यहाँ पे कंपनी का नेट प्रॉफिट बढ़ा है और जो टोटल नेट प्रॉफिट निकल कर आया है वो आया है एक सौ छिहत्तर करोड़ का। देखिए, पिछले साल इसी सेम क्वार्टर में ये प्रॉफिट इक्यावन करोड़ का था। तो यहाँ पर जो मार्केट लीडर जो करता हुआ नजर आ रहा है, मेरे ख्याल से एकदम परफेक्ट यहाँ पर ये डिमांड दिखा रही है हमको पाइप सेक्टर की। अब ये देखिए, thirty six thousand one thirty two crore का यहाँ पे इसका मार्केट कैप है और इस सेक्टर का मार्केट लीडर है। अगर हम लिस्टेड सिक्योरिटीज की बात करें तो यहाँ पर एस्ट्रल लिमिटेड मार्केट लीडर है। तो उसके बाद अगर आप देखोगे तो ये इंडस्ट्री के पी ई के कंपैरिजन में यहाँ पर आपको लगेगा कि एक वैल्यूएशन एक कंसर्न है, ये आपको double price to earning ratio पर ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन मार्केट लीडर है तो यहाँ पर आपको हमेशा ये प्रीमियम वैल्यूएशन पर ट्रेड होता हुआ नजर आएगा, क्योंकि इस सेक्टर के अंदर ये अकेला एक ऐसा स्टॉक है जो कि लार्ज कैप है, अगर आपने देखा होगा तो।
अब ये देखिए पिछले चार साल से लगातार अगर आप देखोगे अच्छी खासा अच्छा खासा यहाँ पर हमको रेवेन्यू ग्रोथ देखने को मिला है। इसके बाद अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो पिछले चार साल से लगातार कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ती हुई नजर आ रही है। देखा जाए तो पिछले चार साल का परफॉर्मेंस भी अच्छा है और अभी इस ये साल जो कोविड की वजह से बीच में जो डिमांड रुक गई थी, लेकिन फिर भी कंपनी ने अच्छा खासा बाउंस बैक दिखाया है। क्योंकि देखिए दो सौ पचास करोड़ का यहाँ पे पिछले साल कंपनी का पूरे साल में प्रॉफिट था और अभी एक सौ छिहत्तर करोड़ का प्रॉफिट कंपनी को एक ही क्वार्टर में हो गया। तो ये बता दें कि कंपनी ने कैसे पूरे साल का जो कंपनी की जो होनी चाहिए थी जितनी प्रॉफिटेबिलिटी, वो कैसे कंपनी ने एक क्वार्टर में कंप्लीट कर दी है। अब ये देखिए सेवनटीन नाइंटी एट पे यहाँ पे एस्ट्रल लिमिटेड का शेयर अभी ट्रेड हो रहा है, नाइनटीन सेवेंटी टू का हाई है, तो around nine to ten percent ये शेयर अभी आपको डिस्काउंट पर मिल रहा है अगर हम इसके पीक से बात करें तो। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो एस्ट्रल लिमिटेड में जो भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं उनका मेन क्वेश्चन रहेगा एक वैल्यूएशन का। एक वैल्यूएशन का कंसर्न यहाँ पर हमें हमेशा नजर आता है। तो देखिए आपको ये समझना होगा कि जो शेयर मार्केट में सबसे ज्यादा जिनका रेवेन्यू है, सेल्स से जो मार्केट लीड करते हैं, तो वो आपको हमेशा प्रीमियम वैल्यूएशन पर ट्रेड होते हुए नजर आएंगे। जैसे पेंट सेक्टर के अंदर एशियन पेंट, जैसे I T sector के अंदर टी सी एस। तो ये बातें आपको समझनी होगी। अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि ये इंडस्ट्री का पी सिक्सटी टू रुपीज का है तो ये आपको सिक्सटी टू के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पर मिल जाएगा, ये आपकी बहुत बड़ी गलतफहमी है। तो यहां पर अगर आप देखोगे तो आने वाले समय में जितना भी अगर पाइप सेक्टर में ग्रोथ होगी तो मेरे ख्याल से मैं मार्केट लीडर के साथ जाना ज्यादा पसंद करूंगा। तो एस्ट्रल लिमिटेड एक मार्केट लीडर है, तो मेरे ख्याल से लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर इसमें बिना हेसिटेशन के यहां पर इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं होप करता हूं कि आपको एस्ट्रल लिमिटेड के क्यू फोर के रिजल्ट के बारे में सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.